हेलो सर, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आइए आज हम तुमको दिखाते हैं किस प्रकार से pant ki cutting करते हैं। ये schooli pant ki cutting हम आपको बताएंगे किस प्रकार से करना है। ये एक मीटर का कपड़ा है, ये थोड़ा बच्चे की पैंट है, बारह साल बच्चे की pant ki cutting हम आपको बता रहे हैं किस प्रकार से करना है। तो सबसे पहले हम आपको लंबाई के बारे में बता देते हैं। ये हमारे डबल पल्ला है, इस प्रकार से बिछा लिया है। अब लंबाई बता रहे हैं, इकतीस inch हमारी लंबाई है, साढ़े छब्बीस inch हमारी कमर है और तीस inch हमारी हिप है, चौदह inch हम मोहरी रख रहे हैं और अठारह inch इसकी रान है। ये लूजिंग पैंट बनाएंगे क्योंकि स्कूली है, इसको ज़्यादा विशेष टाइट नहीं रखेंगे, तो मीडियम हल्की ढीली रखेंगे। इसके बारे में हम इस प्रकार से मार्किंग कर लेंगे। अब ये हमने ऊपर की मार्किंग खींच लिया है। इसके बाद में अब हम यहाँ से आधा inch ऊपर निकाल करके इस प्रकार से इकतीस inch हमारी लंबाई है, तो यहाँ पे हम इकतीस inch का निशान लगा लेंगे इस प्रकार से, और दो inch दबाव यानी मोहरी का इस कारण से ले लेंगे हम। अब इसके बाद में हम लटक इसकी गिराएंगे, लटक इसकी हम गिराएंगे नौ inch. ये हाँ बेटा, यहाँ पे नौ inch इस प्रकार से निशान लगा देंगे। अब इसके बाद में यहाँ पे हम सोलह inch का निशान लगा लेंगे। तो ये हमारी मार्किंग हो चुकी है, किनारे निकाल दिया है इस प्रकार से। अब हम आपको बताएंगे किस प्रकार से रान का निशान लगाना है। रान यानी जांघ, जांघ हमारी अठारह inch है, तो इस प्रकार से दस inch पे हम यहाँ से दस inch पे रखेंगे हम, तो इस प्रकार से निशान लगा लेंगे। फिर ये बीच का हमारा पाँच inch हो जाएगा, क्योंकि पाँच दूना दस, डेढ़ इंची इस प्रकार से लगा लेंगे फलाई के लिए। फिर यहाँ पे हम किनारे निकाल कर पाँच inch, ये बीच का निशान है, यहाँ पर भी हमें पाँच inch का निशान लगाना है इस प्रकार से, और यहाँ पर भी पाँच inch का निशान लगाना है। अब इसके बाद में बीच के निशान जब हमारे लग जाते हैं, इस इन्हीं से हम आधा आधा बांट लेते हैं किस प्रकार से। हमारी जैसे मोहरी चौदह इंच है तो यही बीच वाले निशान से साढ़े तीन इधर और साढ़े तीन का सात हुआ। ये साढ़े तीन साढ़े तीन का दूना सात, इस प्रकार से निशान लगा लेते हैं। इसके बाद में ये जो हमारे अठारह इंच का निशान लगाया हुआ था रान का तो अठारह इंच में दो इंच कम करेंगे तो ये आठ इंच रह जाएगा। इस प्रकार से चार इंच इधर, चार इंच इधर। इसके बाद में हम कमर की तरफ आ जाते हैं। कमर हमारी साढ़े छब्बीस इंच है। साढ़े छब्बीस का मिनिमम पौने सात इंच समझ लीजिए, मतलब सात इंच से दो सूत कम, तो यहाँ पे आठ इंच का इस प्रकार से निशान लगा लेंगे हम। पौनी से दबाव ले लेंगे। ये हमारा आठ इंच का लगा हुआ है। ये हमने आठ इंच का निशान इस प्रकार से लगा लिया है। अब इसके बाद में हम जो हमने ये फलाई के लिए हमने कमर और डेढ़ इंची कम किया था, इसको हम पहले मार्किंग कर लेते हैं इस प्रकार से। अब इसके बाद में हमें बीच वाली मार्किंग करना है जो हमने पाँच इंच के लिया हुआ था। तो ये हमने इस प्रकार से मार्किंग कर लिया है। अब इसके बाद में यहाँ पे हम सवा इंच इस प्रकार से डाउन कर देंगे और इसके बाद में हम क्रॉस पॉकेट का निशान लगाएंगे। मिनिमम सवा दो, दो या सवा दो लगा लेंगे और साढ़े छः, और इसको इस प्रकार से हम फ्लाई की मार्किंग कर देंगे। साढ़े छः मैंने क्या बोला था समझ नहीं आया आया होगा, तो हम पॉकेट का जेब में हाथ डालोगे उसके लिए। तो इसको अब हम कट करेंगे इस प्रकार से, इसको cutting कर लेंगे। अब हम बैक पल्ला की cutting बताएंगे।
अब इस प्रकार से इसी पे हम रख लेंगे अपना सामना। अब हम दबाव बैक पल्ला में लेते हैं। किसी भी पैंट का cutting करना हो तो बैक पल्ला में ही दबाव लेते हैं। तो हम इस प्रकार से यहाँ पे मोहरी से हम निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे एक इंच का निशान लगा लेंगे और इसके बाद में डेढ़ इंची का यहाँ पे निशान लगा लेंगे और एक ये सीधी मार्किंग करने के बाद में ढाई इंच का यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब इसको हम इस उसी प्रकार से जो हमने सामना का पल्ला मार्किंग किया था उसी हिसाब से इसको करना है। ये हमारा मार्किंग उसी हिसाब से हो गया है।
अब इसके बाद में ये बैक पल्ला हम इस प्रकार डेढ़ इंची उठा लेते हैं। फिर यहाँ पे हम कमर का निशान लगाएंगे जो हमने आठ इंची लगाया हुआ था। तो इस प्रकार से आठ इंची का निशान लगा लेंगे। दो इंच ये दबाव के लिए ले लेंगे। अब इसके बाद में यहाँ पे साढ़े छब्बीस इंच इस प्रकार से लिख लेंगे। फिर हम हिप का निशान लगाएंगे। हिप हमारी है तीस इंच है, तीस से कुछ ज़्यादा ही बैठेगी तो यहाँ पे साढ़े नौ का हम निशान लगा लेंगे, क्योंकि सवा आठ इंच आएगा जब इकतीस हो जाएगी। इस प्रकार से साढ़े नौ पे लगा लिया है। अब इसको भी मार्किंग कर लिया और इस हिसाब से इसको कर लिया। पहले वाली जो मार्किंग है इस हिसाब से हमने अब बिल्कुल उसी टाइप से इसको भी कर लेना है। अब ये बैक पल्ला की भी हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब इसके बाद में हम इसको भी cutting करते हैं। इसी प्रकार से आप pant ki cutting कर सकते हैं। ये थोड़ा लूजिंग pant ki cutting हमने बताया हुआ है, क्योंकि ये स्कूली पैंट है। अक्सर बैगी pant ki cutting आपने देखा होगा, उसी प्रकार से ये cutting है ये लूजिंग पैंट की। Okay, thank you.